Hello guys welcome to fly physics आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं केपलर के थर्ड लॉ के बारे में। ये केपलर के थर्ड लॉ की पूरी इक्वेशन है। अगर आपको इसको समझना है ये कैसे डिराइव हुई तो आप यूट्यूब को रेफ़र कर सकते हैं, क्योंकि अगर मैं इसे समझाने बैठा तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। आज के इस वीडियो में हम इस लॉ में एक माइनर सा चेंज करने जा रहे हैं जो मैंने खुद किया है। उस माइनर चेंज को समझने के लिए आप बस ये समझ लीजिए कि कि जो टी है वो टाइम को डिनोट कर रहा है और जो आर है वो दो मासेस के सेलेस्टियल बॉडीज़ के बीच के एवरेज डिस्टेंस को डिनोट कर रहा है। अब गाइज़ आपको इतना तो पता ही होगा कि हमारे सोलर सिस्टम में जितने भी प्लैनेट्स हैं अर्थ मर्करी वीनस सारे प्लैनेट्स वो एक इलिप्टिकल ऑर्बिट में ट्रैवल करते हैं। अब उस माइनर चेंज को समझने के लिए हम थोड़ी एलिप्स की प्रॉपर्टी को समझ लेते हैं। एक एलिप्स के दो पार्ट होते हैं सेमी मेजर एक्सिस और सेमी माइनर एक्सिस और केपलर ने हमें ये लॉ सेमी मेजर एक्सिस के रिस्पेक्ट में दिया था। सो गाइज़ अब मैं आपको समझाने जा रहा हूँ जो हमने माइनर MODIFICATION करा है। सबसे पहले हम टी स्क्वायर के स्क्वायर को दूसरी साइड लेके जाएँगे, जो जो अंडर रूट में कन्वर्ट हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, हमें खाली कांस्टेंट जो हमने डिनोट करा है सी से, खाली उसको अंडर रूट में लेके जाना है। अभी हम ए थ्री के साथ छेड़छाड़ नहीं करेंगे। फिर हमने एक और काम करा, जिसको हमने रूट बनाया है, उसको हमें कांस्टेंट सी से डिनोट कर देंगे। फिर केपलर का लॉ कहता है कि टाइम का स्क्वायर प्रोपोर्शनल होता है सेमी मेजर एक्सिस के क्यूब से। तो हम प्रोपोर्शनैलिटी को हटाते हुए सीधा इक्वल ले लेंगे, क्योंकि हमारे पास कांस्टेंट सी तो है ही, बस हमने उसको लिख नहीं रखा है। फिर टाइम और सेमी मेजर एक्सिस को इंडिविजुअली लेते हुए अब हम उस पर अंडर रूट चढ़ाएँगे। फिर आप देखेंगे कि हमारी इक्वेशन आ रही है t is equals to constant a root a। और गाइस यही है हमारा छोटा सा MODIFICATION। पर गाइस एक बात ध्यान दीजिए कि ये MODIFICATION सेमी मेजर एक्सिस के रिस्पेक्ट में है, जिसे केपलर ने भी बिल्कुल ध्यान रखा था इस लॉ को बनाने के लिए। जो हमें ऊपर दे रखा है बिल्कुल स्टार्टिंग में t is equal to आगे वाली इक्वेशन, वो पूरे पाथ के रिस्पेक्ट में है, पर ये जो मैंने अभी छोटा सा MODIFICATION करके दिखाया ये खाली सेमी मेजर एक्सिस के रिस्पेक्ट में है। गाइस उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको कोई भी क्वेरी है आप कमेंट्स में छोड़ सकते हैं। गाइस मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।